2024 में बहुत ज़्यादा बच्चों ने, अगर हम लास्ट हिस्ट्री देखें तो NEET का एग्ज़ाम दिया है। अप्रोक्सीमेटली 25 लाख से ज़्यादा बच्चों ने NEET में पार्टिसिपेट किया है और हमारे गवर्नमेंट की सीटें और प्राइवेट की सीट्स जो हैं मात्र एक लाख नौ हज़ार तक की जो अभी तक निकल के आई हैं। आगे 2024 में ये है कि इतने मेडिकल कॉलेज आएंगे, government and private, and seats बढ़ेंगी, अभी उनका कोई अंदाज़ा नहीं है, वो जस्ट अभी पेपर वर्क है, अभी फाइनल कुछ नहीं हुआ है। अब इसमें बात करते हैं कि कितने बच्चे क्वालिफाई कर पाएंगे। अगर मैं बात करूं 25 लाख बच्चे हैं तो अप्रोक्सीमेटली बारह साढ़े बारह लाख बच्चे पास हो जाएंगे। और आप देख सकते हैं कि जो सीटें हैं और जो क्वालिफाई बच्चे हैं, यानी कि बीच का जो डिस्टेंस है बहुत ही ज़्यादा है। तो इसीलिए MBBS के लिए सभी बच्चे जो टारगेट करते हैं तो बहुत ही कश्मकश रहता है और बहुत ही ज़्यादा एक एक सीट के ऊपर कई कई सौ बच्चा रहता है, जब भी वो बहुत ज़्यादा कट ऑफ ऊपर चली जाती है। अब कुछ बच्चे ऐसे हैं कि जो NEET क्वालिफाई नहीं कर पाए और कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका बजट काफ़ी कम है। अब बात करते हैं हम इस सेशन में जो बच्चे NEET क्वालिफाई नहीं कर पाए और वो अपना मेडिकल सब्जेक्ट उन्होंने लिए हैं, NEET का एग्ज़ाम भी दिया है, लेकिन कुछ भी परेशानी रही, वो NEET में अपीयर है लेकिन क्वालिफाई नहीं कर पाए, तो उनके लिए उन्हें कौन सा कोर्स करना चाहिए, वो अपना फ्यूचर ब्राइट करना चाहते हैं और बिना NEET क्वालिफाई किए बिना वो कैसे एक संपूर्ण डॉक्टर बन सकते हैं। इस Video में आपको यही बताया जा रहा है। आप इस Video को ध्यान से देखिए। SHIKSHA MED के चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। हाय, मैं हूं Dr Shabnam, MD of SHIKSHA MED, आप लोगों की मेडिकल एडवाइज़र। तो डियर स्टूडेंट, अगर आप NEET क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं और आप परेशान हैं या आप ड्रॉपर हैं और आप किसी भी कारणवश MBBS या BAMS नहीं कर पाए और आप चाहते हैं कि बिना NEET के आप डॉक्टर बने, तो उसके लिए आज हम ऐसे कोर्सेज के बारे में डिस्कशन करेंगे जिनको करने के बाद आप डॉक्टर बनेंगे और आपकी एक अच्छी प्रोफाइल बनेगी, आपके पास government job, private job, private business and आपके पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ होगी। तो वो कौन-कौन से कोर्सेज हैं? नंबर वन कोर्सेज की बात करते हैं B V S C and A H. जो ये कोर्स है, इस कोर्स को करने के बाद पूरे साढ़े पाँच साल में आप एक वेटनरियन डॉक्टर बन जाएंगे। इसके लिए आपको मैं ये नहीं कहूँगी कि आप ट्वेल्थ मेडिकल से हैं तो इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। कुछ मेडिकल कॉलेज आपका NEET अपीयर होना ज़रूरी है, यानी NEET में पार्टिसिपेट आपने किया है और आप क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं तो आप एक अच्छे बेहतरीन वेटनरियन डॉक्टर बन सकते हैं। ये 2024 के लिए है, मे बी आने वाले ईयर्स में ये कोर्स भी NEET के थ्रू होने वाला है। इसीलिए आपके पास ये सोचिए कि ये लास्ट अपॉर्चुनिटी है। अगर आप चाहते हैं कि बिना NEET के आप डॉक्टर बने तो आप बी वी एस सी को चूज़ कर सकते हैं। साढ़े चार साल की स्टडी के बाद एक साल की आपकी इंटर्नशिप होगी, जिसके बाद आप गवर्नमेंट जॉब के लिए, प्राइवेट जॉब के लिए, प्राइवेट हॉस्पिटल के लिए, गवर्नमेंट में प्रोफेसर के लिए या फर्दर इसके आगे पीजी के लिए अपना परस्यू कर सकते हैं अपनी स्टडी। वेटनरियन में बहुत ज़्यादा स्कोप है क्योंकि आपको पता ही है कि हर घर में पेट्स लवर हैं। मैक्सिमम आप अगर सर्वे करते हैं तो बहुत कम घर ऐसे हैं जहां पर पेट्स आपको नहीं मिलेंगे और वो अपने से ज़्यादा अपने पेट्स का ध्यान रखते हैं और उनके लिए वो चाहते हैं कि जैसे वो अपनी किसी भी डिजीज़ के लिए एक स्पेशल, स्पेशल डॉक्टर के पास जाते हैं, चाहे उन्हें कोई भी प्रॉब्लम होती है तो वो अपने पेट्स के लिए भी एक बिल्कुल ऑथेंटिक डॉक्टर चूज़ करना चाहते हैं। अब बात करते हैं दूसरे कोर्स के बारे में, बी एन वाई एस। जी हाँ, बहुत सारे लोगों को ये कोर्स के बारे में पता ही नहीं है कि बी एन वाई एस एक बहुत ही अच्छा कोर्स है। पूरा इसको करने के बाद साढ़े पाँच साल की डिग्री करने के बाद आप बन सकते हैं एक बेहतरीन डॉक्टर। बिल्कुल बी एन वाई एस करने के बाद साढ़े चार साल की आपको पढ़ाई करनी है और एक साल की इंटर्नशिप है। इसकी इंटर्नशिप में आपको प्रॉपर एलोपैथिक Ayurvedic हॉस्पिटल्स में बाकायदा ले जाया जाएगा। वहाँ पर आपके B N Y S medical college के अंदर टोटल ढाई सौ से तीन सौ हंड्रेड बेडेड हॉस्पिटल होगा, जहाँ पर आपको टोटल थेरेपीज सिखाई जाएंगी। बी एन वाई एस किसे कहते हैं? इसके अंदर पूरा नेचुरोपैथी ट्रीटमेंट, यानी कि आपको पेशेंट को कौन सी डिजीज़ में कौन सी चीज़ें अप्लाई करनी है, कैसी इसको डाइट देनी है, कौन से उसको आपने योगा करवाना है, कौन सी आपको थेरेपीज़ देनी है। इसमें बहुत सारी थेरेपीज़ हैं जिसको करने के बाद आप बहुत ही ज़बरदस्त एक्सपर्ट डॉक्टर बन सकते हैं, अपना प्राइवेट क्लिनिक कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप उनको मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप मेडिसिन से डिस्कनेक्ट हो गए हैं, अकॉर्डिंग टू पेशेंट की डिजीज़ के हिसाब से आप Ayurvedic और एलोपैथिक मेडिसिन भी प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। और इसको करने के बाद आप पूरा सी सी I am यानी कि दिल्ली से रजिस्ट्रेशन लेकर आप ऑल ओवर इंडिया में प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसमें कई स्टेट में पर्सनल रजिस्ट्रेशन भी है। इसके साथ साथ दिल्ली में सी सी I am एक ऐसी अथॉरिटी है, जब आपकी डिग्री वहाँ रजिस्ट्रेशन हो जाती है, आप पूरे पैन इंडिया में, इंडिया के साथ आप अब्रॉड में कहीं भी जाकर अपना फ्यूचर ब्राइट कर सकते हैं। आप बी एन वाई एस के बाद पी जी भी कर सकते हैं, जो कि पी जी करने के बाद आप कहीं भी बड़े से बड़े मेडिकल कॉलेज में प्रोफेसर लग सकते हैं, आप अपना रिसर्च कर सकते हैं, अपना हॉस्पिटल प्लान कर सकते हैं। अगर आप नीट क्वालिफाई नहीं कर पाए हैं और आप मेडिकल स्टूडेंट हैं और आप चाह रहे हैं कि आपको डॉक्टर ही बनना है, आप बिल्कुल उदास मत होइए, बस जल्दी से फ़ोन उठाइए और SHIKSHA MED से कांटेक्ट कीजिए ताकि मैं आपका जल्दी से रजिस्ट्रेशन करके आप, आपको टॉप इंडिया के मेडिकल गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में एडमिशन दिलवा सकूं। उत्तर प्रदेश है, हरियाणा है, राजस्थान है, कर्नाटका है, आसाम है, यानी कि एवरी स्टेट में इसके मेडिकल कॉलेजेस हैं जहां पर टॉप क्लास की आपको चीज़ें अकेडमिक प्रोवाइड करवाया जाएगा। बी एन वाई एस करने के बाद आपको बहुत अच्छी जॉब मिलती है, जहां पर आपको अगर सैलरी की बात करूं मैं, मिनिमम स्टार्ट हो जाती है अप्रोक्सीमेटली 45 से 50,000 पर मंथ के लिए। लेकिन अगर आप अपना बिजनेस कर सकते हैं तो ये आपका जो पर मंथ जो आपको सैलरी मिल रही है हज़ारों में, ये कई लाखों में हो जाती है। इसके लिए जब आप हमारे पास सेंटर पर आएंगे तो हम आपको टोटल बताएंगे कितनी टाइप की थेरेपीज इसमें बताई जाती है और कितने टाइप के ट्रीटमेंट है, यानी इतने टाइप के ट्रीटमेंट है कि मैं आपको इस वीडियो में बता ही नहीं सकती हूँ।
इसके साथ साथ हम एक कोर्स और चूज़ कर सकते हैं, फार्मा डी। बिल्कुल आज के टाइम में फार्मा डी भी बहुत लोगों की चॉइस में बना हुआ है। इसमें भी NEET की कोई ज़रूरत नहीं है। इसमें प्लस टू मेडिकल आपका 50 परसेंट से ऊपर क्वालिफाई होना चाहिए। इसके लिए भी आपको private and government medical colleges में फार्मा डी कोर्स करवाया जाता है। इसको करने के बाद आप बहुत ही अच्छे एक्सपर्ट फार्मासिस्ट बन सकते हैं, रिसर्च में जा सकते हैं और आप इंडिया के बाहर भी अपना फ्यूचर प्लान कर सकते हैं। साथ के साथ आप अपना पर्सनल बिजनेस प्लान कर सकते हैं या कहीं कंपनीज में बड़ी बड़ी रिसर्च सेंटर में आप अपनी जॉब अप्लाई कर सकते हैं, मेडिकल कॉलेजेस में आप अपनी जॉब प्रोफाइल रख सकते हैं। अब हम बात करते हैं फोर्थ ऐसे मेडिकल कोर्स के बारे में जो आज के टाइम में सबसे ज़्यादा डिमांडिंग है। जी हाँ, BSc psychology. BSc psychology करने के बाद आप एमएससी साइकोलॉजी भी कर सकते हैं। बीएससी साइकोलॉजी करने के बाद आपका फ्यूचर बहुत ब्राइट है। इसकी जॉब्स जो हैं आपको स्कूल्स में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में है, क्योंकि आज के टाइम में हर बच्चे को छोटे से लेके बड़े तक को काउंसलिंग की ज़रूरत होती है और इसको करने के बाद एक बहुत ही एक्सपर्ट काउंसलर बन सकते हैं आप। वो आपका एजुकेशन लाइन हो सकती है या आपकी बिजनेस लाइन भी हो सकती है। आप अपना क्लिनिक प्लान कर सकते हैं, यानी कि आप अपने अकॉर्डिंग अपने आप को कन्वर्ट करके आप अपनी सेल्फ प्रोफाइल को बहुत ज़्यादा अपग्रेड कर सकते हैं। इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ है। बहुत अच्छे इंडिया के अंदर गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं, जहां पर आप बीएससी साइकोलॉजी करने के बाद फर्दर आगे की स्टडी एमएससी साइकोलॉजी भी कर सकते हैं। बीएससी साइकोलॉजी के बारे में बताना चाहूँगी, ये तीन साल का है, यानी कि जो मैंने पहले तीन कोर्स बताए हैं इसका शॉर्ट टर्म है उनसे, ये थ्री इयर्स का है, ये डिग्री प्रोग्राम नहीं है। इसके बाद आपको एक पीजी तो करना पड़ेगा, एमएससी साइकोलॉजी ज़रूर करना पड़ेगा, लेकिन इसके बहुत ज़्यादा आज के टाइम में ब्राइट फ्यूचर हैं और बहुत सारे government, private medical colleges, hospitals में इनकी जॉब जो है एवरी ईयर काफ़ी निकलती हैं। अगर आप चाहते हैं आप अपना मेडिकल में बहुत अच्छा फ्यूचर ब्राइट करें तो आप इन कोर्सेज़ को ऑप्ट करके अपना फ्यूचर प्लान कर सकते हैं। आप हमारी काउंसलिंग के लिए SHIKSHA MED पे विजिट कीजिए। ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।